Good evening everybody, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल FantasyArena में। हम लेके हाजिर हैं तमिलनाडु प्रीमियर लीग TNPL का पहला match Lyca Kovai Kings versus Salem Spartans, जो रीनेम टीम है। तो घबराना मत, आपके साथ है FantasyArena, GLT फैमिली के साथ है FantasyArena. तबाही मचाने वाले हैं TNPL में, जैसे हमने कल इंटरनेशनल मैचेस में मचाई एक लाख से ज़्यादा की विनिंग। टेलीग्राम पे आपने I hope देख ली होगी, तो I hope आप टेलीग्राम चैनल पे होगे जिसका नाम है FantasyArena, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। और जो कमाल हुआ है कल भाई, अलग लेवल का, मतलब मुझे भी उम्मीद नहीं थी इतना ज़्यादा सही जाएगा सब कुछ। मोइन अली, मोहम्मद हसनैन कॉम्बिनेशन, धवन कैप्टन, ज़बरदस्त था। मतलब कोई भी एक एक शायद कॉन्टेस्ट हारा था मैं टोटल, उसमें भी कैप्टन कोई मोइन अली लेके आया था, तो मतलब शायद हमारे चैनल का ही बंदा था। लेकिन 95,000 ऑलमोस्ट यहाँ पे और एक लाख ओवरऑल तबाही थी कल के दिन। तो कॉन्ग्रेचुलेशन सबको। किसी ने नहीं सोचा था इमाद वसीम को लेना है, जेसन रॉय को छोड़ना है, लेकिन अगर आप Instagram mayankglt पे हो तो आपको ये सब पता होगा कि क्यों हुआ। साथ में हमने अपर सर्किट्स की झड़ी लगा दी। हमने तो क्या, हमने तो थोड़ा सा पार्ट नहीं प्ले, तो थोड़ा सा पार्ट प्ले किया आपको अवेयर करने में, जिसको भी आईपीओ लगा है भाई साहब ये देखो डबल होता है दस दिन में पैसा, कहाँ होता है स्टॉक मार्केट्स में। और अगर आप इन्फॉर्म डिसीजन लेते हो, रेगुलरली आप चीज़ें फॉलो करते हो जैसा आपको करना चाहिए, एक डिसिप्लिन के तौर पे बहुत अच्छी जगह है ये, भूलना मत। टेलीग्राम FantasyArena पे सारी चीज़ें हो रही हैं। मार्केट रेट था लेकिन आईपीओ ने तबाही मचा दी, पैसा डबल लोगों का, और इतने सारे मैसेजेस आए, मैं बाद में शेयर करूंगा। काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा है मैच करने में, चलते हैं मैच पे। और फिर से ये बोलूँगा, आईपीओ में इन्वेस्ट करना शुरू कर दो, अभी नहीं, ज़िंदगी के दस साल बात करोगे तब रियलाइज़ करोगे ये दस साल पहले मयंक भाई बोलते थे तब नहीं करा। बहुत अच्छा चीज़ है, रिस्क फ्री रहता है काफ़ी कुछ, और आपको बहुत पहले पता लग जाता है होने क्या वाला है। डिस्क्रिप्शन में पहले कमेंट में लिंक है, रेफरल लिंक है, अगर आप ज्वाइन करना चाहो उससे कर सकते हो या किसी और से भी कर सकते हो, कोई जान पहचान का हो तो भी, लेकिन कर लेना। वो अकाउंट खोल के रखो, डीमैट अकाउंट होना बहुत ज़रूरी है, उसके बिना आप कुछ कर नहीं पाओगे। फिर आपको आगे याद आएगा जब मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि मुझे भी बहुत लेट रियलाइज़ हुआ ये सब, और मैं वो नहीं चाहता कि वो आपके साथ हो। तो अगर आप भी हो, यंग हो, एजेड हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अठारह साल के ऊपर होना चाहिए बस। Lyca Kovai Kings Tamil Nadu premier league, सारे मैचेस होंगे एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में। वीडियो ध्यान से सुनना, बारिश के आसार हैं, लेकिन हम अभी चलते हैं पूरे मैच के हिसाब से एनालिसिस करते हैं। मैच छोटा हो गया, एनालिसिस शायद उतना काम ना करे, लेकिन पूरा मैच होगा तो मज़ा आएगा। उन्नीस जुलाई से पंद्रह अगस्त इंडिपेंडेंस डे के दिन ये TNPL खत्म होगा, और उसके एक महीने बाद एग्जैक्टली आईपीएल शुरू हो जाएगा। तो एक्साइटेड रहो, क्योंकि हम ओरिजिनल चैनल पे वापस आ रहे हैं द हंड्रेड कवर करने के लिए। ये भी एक अनाउंसमेंट था जो करना था। ओरिजिनल चैनल एक लाख बीस हज़ार सब्सक्राइबर, पहुंच जाओ वहाँ पे भी। तो भाई TNPL का 2020 का सीजन नहीं हुआ, 21 का हो रहा है बहुत मशक्कत से। 2019 के बाद उन पे बड़े सारे इल्ज़ाम लगे, दो टीम्स को बैन करा गया, बैन तो नहीं करा गया, एलिगेशंस हुए, उनके नाम चेंज हुए, उनके को ओनर्स चेंज हुए और नई टीम बन के आ गई। लेकिन चेपक सुपर गिलीज ये इकलौती ऐसी टीम है जो कंसिस्टेंट रही है और हमेशा चैंपियन रही। डिफेंडिंग चैंपियन दिंदुगुल ड्रैगन्स हैं, ये भी टीम एग्जिस्ट करेगी। सारे मैचेस इसी वेन्यू पे हैं। शुरुआत में थोड़ी सी पेसर्स को हेल्प मिलेगी, फिर स्पिनर्स को। चेन्नई का ये ग्राउंड अब हमें रट चुका है क्योंकि हमने सीएसके को बहुत बार खेलते देखा है। पिछला सीजन में भी आधे लोग यहाँ खेले थे। ट्रिविया भी है आपके लिए। ट्रिविया क्या है? टूटी पैट्रियट्स को रीनेम करके Salem Spartans किया गया है, जिन्होंने TNPL फॉलो किया। हमने एक सीजन कवर किया था, उनको पता होगा चैनल पे कितना सक्सेसफुल रहा है TNPL, ये आप भी जानते हो और हम भी जानते हैं, क्योंकि इतने ज़्यादा स्पेसिफिक्स पे जाके आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताएंगे। आज मेरा वाइस कैप्टन वो है जो सिर्फ तीस परसेंट लोगों ने ले रखा है। सोचो कैप्टन वाइस कैप्टन तो बनाएंगे नहीं लोग। और मेरी टीम में ऐसे चार प्लेयर हैं जिनका सिलेक्शन परसेंटेज पंद्रह परसेंट से भी कम है। तो समझ लो कितना खतरनाक चीज़ है और क्यों है। बिना लॉजिक के इस चैनल पे कोई बात कभी नहीं होती, ना शुरू हुई थी और ना कभी होगी। यही हमारी खासियत है। Salem Spartans का नाम तो बदल दिया था, लेकिन आपको ये बताना है कि कॉस्टलीएस्ट टीम कौन सी है, हाईएस्ट पेड ब्रांड कौन सी टीम का है, मतलब सबसे महंगी टीम कौन सी खरीदी गई है TNPL में। हैशटैग आपको ध्यान से देखना, LKKvsSS और हैशटैग GLT family use करके इसी कमेंट, इसी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। आठ टीम का टूर्नामेंट है। प्रीवियस सीजन अगर आप देखोगे LKK के Lyca Kovai Kings के थर्ड और फिफ्थ रहे, थर्ड बेटर थी लेकिन फिफ्थ थोड़ा सा खराब प्रदर्शन था पिछले सीजन में। 2019 में सीजन हुआ था, ध्यान रखना। Salem Spartans के लिए तो बहुत ही बुरा गया है। पांचवा छठा सीजन, और बोला गया कि भाई मैच फिक्सिंग के आरोप में एल्बर्ट टूटी पैट्रियट्स नाम था शायद, फिर चेंज करके ये सब करा और इनकी स्पॉन्सरशिप भी किसी और को दी। ठीक है, आते हैं मैं चिदम्बरम स्टेडियम पे। यहाँ थोड़ा स्पिन का बोलबाला रहता है, इसलिए आपको स्कोर ज़्यादा बड़ा दिख नहीं रहा, लेकिन सीएसके ने यहाँ बना रखा है। 2010 में काफ़ी पुरानी बात हो गई। दोनों टीम कैसा खेली है? सलेम स्पार्टन ज़्यादा अच्छा खेली है, ध्यान रखना। टूटी पैट्रियट्स खेली है, सलेम तो नाम हुआ है पिछली बार, ठीक है। और पांच विंस दो लॉस, LKK उतना अच्छा नहीं खेली है। तो आखिरी के कुछ मैचेस अगर आप देखना चाहो वो हुए थे आईपीएल के। अब आईपीएल में आखिरी दोनों मैचेस में चेस करते हुए टीम जीती। चेस कितना करना था? 120 और 137, तो ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं था। लेकिन उससे पहले 204 जब चेस करना पड़ा नहीं हुआ, 150 चेस करना पड़ा नहीं हुआ, एक सौ उनचास चेस करना पड़ा वो भी नहीं हुआ। तो एक तरीके से शुरुआत में थोड़े से रन, पहले बैटिंग ज़्यादा अच्छी है, लेकिन धीरे धीरे टूर्नामेंट प्रोग्रेस होगा तो बॉलिंग ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, टॉस जीत के लेने लायक ऐसा दिख रहा है अभी तक। और ड्यू व्यू जो भी होगी वो आगे आप देखते जाओगे टूर्नामेंट में। अच्छा, एक बड़ी खास बात है, बहुत कम देखा है ये मैंने वेन्यूज़ में, कि पेसर और स्पिनर को बराबर ऑलमोस्ट विकेट्स मिले। स्पिनर कम होते हैं एक टीम में, फिर भी पैंसठ पेसर को स्पिनर्स को इकसठ, जो बताता है कि स्पिनर को यहाँ ज़्यादा विकेट मिलते हैं और खासकर सेकंड इनिंग्स में थोड़े से ज़्यादा मिलते हैं फर्स्ट इनिंग से, ये आपको पता है। लेकिन फर्स्ट इनिंग में पेसर थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा कंट्रीब्यूशन दे पाते हैं। अब कुछ प्लेयर्स के मैं नाम लेने वाला हूँ, सिर्फ नाम ले रहा हूँ और ध्यान देना इनके रिकॉर्ड्स। पी क्षितिज चंद्रन आपकी टीम का मस्त से भी बड़ा वाला पार्ट है, रखना ज़रूर है इसको।
सो, अब आप सोच रहे होगे क्षितिज चंद्रन आपको ड्रीम इलेवन पे नहीं दिखने वाला, अभी पता नहीं क्यों नहीं है, लेकिन क्रिकबज, क्रिक इन्फो हर जगह इनका नाम है, लेकिन TNPL के ऑफिशियल साइट पे इनका नाम नहीं है। ये मदुरई के लिए खेलते थे पहले, LKK के लिए शायद इस बार खेलने वाले हैं, अभी पता नहीं अपडेट क्या है, लेकिन अगर कोई एडिट होता है कुछ होता है तो ध्यान रखना। अभी के लिए फिलहाल आपको ये नाम शायद नहीं दिखेगा, अगर किसी को दिख रहा है ड्रीम इलेवन पे तो बताना। उसके बाद सुरेश कुमार विकेट कीपिंग भी कर लेते हैं और लोअर मिडिल ऑर्डर में खेलते हैं। इनका स्कोर है के विघ्नेश, ये हमारी टीम का सीधा सीधा पार्ट होंगे, खासकर जब ये बॉलिंग फर्स्ट करेंगे। रिकॉर्ड देख लो, एक बार सिर्फ जीरो विकेट है इस वेन्यू पे, अदरवाइज हर बार दो विकेट तो झड़ी लगी हुई है और एक विकेट तो लिया ही है मिनिमम। आर केविन ठीक ठाक खेला है, सब लोग कीपिंग सेक्शन में इनको लेंगे, हम कीपिंग सेक्शन में थोड़ा सा वेरिएशन करना चाहते हैं और वो मैं देखूंगा क्या करते हैं। गंगाधर श्री श्रीधर राजू, ये सबसे अच्छे यहाँ बैटिंग करते वक्त डिसेंट दिखे हैं, बीस तीस चालीस पचास साठ सब कुछ कर रखा है। मेरा जो परसेंटेज सिलेक्शन है और जो मेरा वाइस कैप्टन है अभी के लिए अभिषेक तंवर। अभिषेक तंवर एक ऐसा प्लेयर है जो ऑलराउंडर है, दूसरा ये बॉलिंग भी कर लेता है, बैटिंग भी कर लेता है, बैटिंग भी डिसेंट करी है, पचपन रन यहाँ बता रहा, थोड़ा हिटिंग करते हैं, ये बॉलिंग में भी विकेट ले सकते हैं। तो इस वजह से मैं दो ऑलराउंडर की तरफ गया हूँ, लेकिन जो इसको मैंने छोड़ा है वो बहुत ही बड़ा प्लेयर है क्योंकि वो आईपीएल में भी खेल चुका है। तो ये चीज़ समझ के आप रिस्क लेना, मैं एक रिस्की टीम हमेशा प्रेफर करता हूँ, इसलिए मैं दिखाता हूँ। आप सेफ खेलना हो, शायद मैं भी एंड में सेव कर दूँ, वो मैं आप पे कॉल छोड़ूंगा क्योंकि इतना एनालिसिस करने के बाद हाथ पकड़ के मैं नहीं चाहूँगा कि आप स्पून फीडिंग लो। आप बस इतना करो कि आप यहाँ तक पहुँच जाओ, इसके बाद आपको पूरे टूर्नामेंट में इतनी हेल्प मिलेगी इस वीडियो से, आप तब बोलोगे कि हाँ भाई क्या बात थी। और वो प्लेयर जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, जो सब लोग का कैप्टन या वाइस कैप्टन है, वो है शाहरुख खान। बैटिंग फर्स्ट तबाही मचाते हैं ये, तो बैटिंग फर्स्ट में ये बहुत अच्छे चॉइस हैं, खासकर यहाँ दिख रहा है। बैटिंग सेकंड में उतना ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं। ओपनिंग करते हैं, टी नटराजन का पूरा नाम Thangarasu Natarajan, TNPL first bowling must pick हैं एकदम बड़े वाले। एस अजित राम, इस टूर्नामेंट में क्या होता है ना, यहाँ पे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को बड़े ही अजीब तरीके से अच्छी वाली हेल्प मिलती है, और यहाँ पे कोई ना कोई अच्छा प्लेयर आर साई किशोर जैसे आए थे ना, जो सी एस के के लिए सेलेक्ट हुए थे, सी एस के के लिए ही हुए थे शायद, तो वैसे ही ये भी हैं left arm orthodox S Ajit Ram, इन्होंने भी ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस दिया है। नए प्लेयर्स में <clears throat> काफ़ी लोगों ने सेलेक्ट कर रखा है, वी यदुवेसरन, ठीक है, नाम गलत प्रोनाउंस हो रहा हो तो माफ़ी भाई, जो समझ आ रहा है वही। अब इनका ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं है, इसलिए कुछ प्लेयर्स पे मैं टिप्पणी नहीं कर पाऊंगा क्योंकि ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं मिला, लेकिन कुछ प्लेयर्स जो आ सकते हैं एक्चुअली टूर्नामेंट में कभी भी, वो है ई श्रीनिवासन, अच्छे पेस बॉलर हैं, और दूसरे हैं दूसरे जो प्लेयर हैं वो है बी प्रणीश। ये दो ऐसे प्लेयर हैं जो थोड़ा सा अच्छा कर रहे हैं डोमेस्टिक क्रिकेट में, इसलिए इन लोग को रखा गया। देखते हैं क्या होता है। बाकी एक प्लेयर जो हेड टू हेड में तबाही मचा रहा है वो है अक्षय श्रीनिवासन। क्या कमाल खेला इनने, और इस वजह से आज का क्रेडिट संभालना थोड़ा सा दिक्कत कर रहा है क्योंकि हम तीन जो बैट्समैन लेना चाहते थे, अगर हम उन तीनों को ले ले रहे हैं तो सिर्फ 7.5 क्रेडिट बच रहा है मेरे पास, और मेरा कीपर उसमें आ नहीं रहा, बस वही दिक्कत है। मुझे 0.5 क्रेडिट कोई ला के दे दे तो मज़ा आ जाए। मुरुगन अश्विन इस टूर्नामेंट में बैटिंग भी कर लेते हैं और ये इनका स्टार्ट बता रहा है, शायद बॉलिंग तो करते ही हैं अपनी लेग स्पिन, लेकिन बॉलिंग से कंसिस्टेंट उनकी बैटिंग रही है यहाँ पे। उसके बाद कैप्टन बनाया गया डैरल फरेरियो को। अब देखो क्या करते हैं ये और क्या अलग करते हैं। बैटिंग के रिकॉर्ड्स उतने अच्छे दिखे नहीं। एम गणेश मूर्ति देखो खिलाए जाते हैं कि नहीं, लेकिन थोड़ी बहुत जो उन्होंने बॉलिंग कर रखी है यहाँ पे, कंसिस्टेंट बॉलिंग करी है, कुछ विकेट्स भी ले रखे हैं। गोपीनाथ का रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, वो आपको हेड टू हेड में पता चलेगा। और ये जो दो नाम है उसमें मैं एक नाम पे फोकस करूंगा, जी पेरिस पेरिया समी। जरा एक बार जाके इनकी बॉलिंग देखना यूट्यूब पे, फिर बताना कौन किसकी तरह लगते हैं ये, ठीक है। यू सुशील ये कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे, और अगर ये खेलते हैं तो मैं क्रेडिट सेव करने के लिए इनको ले सकता हूँ अगर मेरी टीम नहीं बन रही हो तो। विजय शंकर ये सब लोग रखेंगे और कोई बड़ी बात है नहीं, रखना भी चाहिए, लेकिन कुछ खास यहाँ वेन्यू पे रिकॉर्ड है नहीं। अब बड़ी बात यह है कि तब वो आईपीएल के लिए खेल रहे थे, अभी वो TNPL खेल रहे हैं। TNPL में बैटिंग ऑब्वियसली उस लेवल की नहीं होगी जिस पे आईपीएल की होती है, ठीक है। बाकी आर कार्तिक ARF ठीक ठाक सा, कुछ खास परफॉर्मेंस किसी का नहीं है। तो वेन्यू शॉर्टलिस्ट में मैंने सात प्लेयर आइडेंटिफाई करे हैं, मैं इसमें से बोलूंगा आपको कि छः जरूर रखना। एक दो तीन पेरिस्वामी, अब मैं आपको बता दूं ये प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट थे 2019 के, ठीक है, एकदम जरूरी पिक रखना जरूर, पांच विकेट ले रखे हैं इस वेन्यू पे। और ये तीन प्लेयर्स Salem Spartans की तरफ से मस्ट पिक हैं। उसके बाद आप बाकी इनमें से रोटेट कर सकते हो, लेकिन पहले मैं बोलूंगा इन तीनों को लो। फिर Lyca Kovai Kings की तरफ से टी नटराजन चौथा, पांचवा पिक है शाहरुख खान, छठा पिक है अभिषेक तंवर जो सिर्फ तीस परसेंट लोग लेके बैठे हैं, और सातवां है अजित राम। अगर आपको इनमें से कोई एक छेड़ना है तो आप मे बी अजित राम को छेड़ के किसी और को ले सकते हो। अब यहाँ पे चंद्रन जी नहीं दिखे हैं, पता नहीं शायद मैं कुछ मिस कर रहा हूँ, तो आप कमेंट सेक्शन में बता देना कि भाई ये किसी और टीम के लिए खेल रहे हो। लेकिन मैंने सारे Dream11 पे जितने स्क्वाड लिस्टेड है मुझे वहाँ पे भी कहीं नहीं दिखे, तो पता नहीं कहाँ है फिलहाल के लिए। अब ये नहीं दिख रहे हैं तो फिर दो ऑप्शन जो हम लेके चलेंगे दोनों को, के विघ्नेश जो मैंने बताया बॉलिंग फर्स्ट में एक बार भी विकेट लेस नहीं रहे हैं, और ब्लाइंड जीएल कैप्टन बना सकते हो। ऐसे ही है blind GL captain Akshay Srinivas, वजह हेड टू हेड एनालिसिस में आपको दिखेगी, ठीक है। अभी तक मैंने आपको शायद नौ प्लेयर बताया क्योंकि चंद्रन जी दिख नहीं रहे हैं, जिसमें से आप आठ तो लेके जाना, मैं अभी भी डायरेक्टली बोल रहा हूँ, ये बहुत कम बोलता हूँ, लेकिन आठ लेके जाना। उसके बाद गंगाधर श्रीधर राजू एक ये नौवा प्लेयर हो सकता है, अश्विन वेंकटरमन और गोपीनाथ, इनके वेन्यू के रिकॉर्ड्स नहीं है ये, लेकिन डिसेंट खेलें, तो अगर आप चाहो तो ये दसवां और ग्यारहवां प्लेयर आपके बन सकते हैं। अब इसमें दिक्कत क्या है, कीपर एक भी नहीं आया है और यहीं पे हमें एक अपना बड़ा प्लेयर मिस करना पड़ सकता है। तो वेंकटरमन को अगर हम मिस करेंगे तो हम एक कीपर लेंगे और तब भी हम क्रेडिट पे शॉर्ट पड़ेंगे। तो जहां पे आपको पॉइंट फाइव क्रेडिट बन रहा है, मेरे जो दस पिक हैं ये एज के एज इट इज रहेंगे, कीपिंग सेक्शन का बस आपको पिक लेना है। बहुत ही क्लियर कट एकदम आउटकम है, मुझे नहीं लगता इससे आसान मैं कर सकता था। Salem Spartans आगे रहा है जब टूटी पैट्रियट्स उनका नाम था, लेकिन इस वेन्यू पे Lyca Kovai Kings अच्छा खेला। ध्यान रखना जब भी TNPL का टूर्नामेंट होता था तीन वेन्यू होते थे, लेकिन इस बार सिर्फ एक है, वो भी यहाँ पे कम मैचेस ही हुए हैं। तो हेड टू हेड में देखोगे आप एक नाम देखते जाओ बस। बैटिंग फर्स्ट आई अक्षय श्रीनिवासन एक इकतीस, ये है वही एस अभिषेक हैं, और फिर के विघ्नेश। फिर से नीचे आओ, फिर अक्षय श्रीनिवासन पैंतालीस रन, शाहरुख खान का परफॉर्मेंस, हाँ शाहरुख खान बॉलिंग भी करा लेते हैं भाई, ध्यान रखना, ये चीज़ मैं शायद मिस कर गया था। तो सेफ जाने के लिए अगर आपको आज मैच में सेफ जाना है, आप शाहरुख खान को कैप्टन और विजय शंकर को वाइस कैप्टन, या विजय शंकर को कैप्टन शाहरुख खान को वाइस कैप्टन, और जो रिस्क लेना चाहते हैं थोड़ा सा तमर की तरफ जा सकते हैं। तीन ऑप्शन हैं। <clears throat> अक्षय श्रीनिवासन जीएल में ज़रूर कैप्टन की चॉइस बनते हैं, यहाँ से आपको दिख रहा है। बाकी नटराजन, अजित राम, कृष्णमूर्ति, विघ्नेश, कोई नया नाम नहीं है जो हमने बताया। फिर से श्रीनिवासन और फिर से अजित राम और फिर नीचे फिर से के विघ्नेश। तो कितने कंसिस्टेंटली आपको के विघ्नेश और अजित राम के परफॉर्मेंस दिखे, देखो के विघ्नेश फिर से यहाँ पे भी बॉलिंग फर्स्ट। अब मैं फिर से कह रहा हूँ, ये आपको पूरे टूर्नामेंट में डेटा हेल्प करेगा, एक मैच में करे ना करे उससे निराश मत होना, पूरा टूर्नामेंट अगर खेलोगे बहुत हेल्प होगी, ठीक है। काफ़ी लोगों ने एक प्लेयर और ले रखा है, जी आर मनीष, इनका यार ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं दिखे, जिसको पता है आप एक बार लिखना ज़रूर कमेंट सेक्शन में। जितना टाइम मैं लगा सकता था लगाया, जितना टाइम हमारी टीम लगा सकती थी लगाई, लेकिन कुछ ज़्यादा कॉन्क्रीट नहीं दिखा है। शाहरुख खान के भी ठीक ठाक से परफॉर्मेंस है, सेकंड बैटिंग में उतना अच्छा नहीं, फर्स्ट बैटिंग में काफ़ी अच्छा कर रखा है। <clears throat> Ajit राम ने विकेट्स लिए हैं, टी नटराजन ने विकेट्स लिए हैं। और अगर आप <clears throat> Salem Spartans की तरफ जाओ, अक्षय श्रीनिवासन का आपको स्कोर दिख गया ऑलरेडी। उसके बाद नीचे आए तो नीचे हमें एम गणेश मूर्ति विकेट्स नहीं दिख रहे हैं। यू सुशील जो कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे आठ रेट में इनका एक आध स्कोर है, ज़्यादा हेड टू हेड हुआ ही नहीं है, और जिसमें सिर्फ एक अक्षय श्रीनिवासन प्लेयर आए हैं जो अलग से हैं। तो हम वेन्यू शॉर्टलिस्ट के हिसाब से ही चलेंगे। वेंकट रमन और गोपीनाथ के आखिरी दस मैच के रिकॉर्ड अच्छे हैं, तो यही हमने ऊपर भी लिखा था अगर आपने देखा हो। और जो यंग प्लेयर में श्रीनिवासन और रबी प्रणेश, तो मेरे हिसाब से मैंने शायद तेरह चौदह प्लेयर की लिस्ट बताई है ग्रैंड लीग में। ज़रूर मतलब ऐसा ही कॉम्बिनेशन रखना, इससे आसान नहीं मिलेगा। और जैसे मैंने कहा TNPL पूरे में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स की तरफ नज़र डालना। ये है इनका स्क्वाड एनालिसिस। शाहरुख खान के आखिरी दस मैच, कंसिस्टेंसी उतनी नहीं है, एक फोर्टी एक फिफ्टी और फिर पच्चीस के अंदर के स्कोर। क्षितिज चंद्रन जैसे मैं कह रहा हूँ मुझे दिखे नहीं कहीं पे, लेकिन इनका रिकॉर्ड सबसे अच्छा है बैटिंग में अगर मैं वैसे देखूँ। और इसके बराबरी के रिकॉर्ड हैं एक प्लेयर के जो दूसरी टीम में है, गंगा श्रीधर राजू फोर्टी फोर्टी एट्टी और थर्टी, एक एक दो दो मैच छोड़ के परफॉर्मेंस है। वेंकटरमन forty five twenty eight thirty five thirty four, मतलब ठीक ठाक सा है। कंसिस्टेंसी आप उतनी एक्सपेक्ट नहीं करोगे। तवन जिनकी मैं बात करूँ, देखो केविन जिसको लोगों ने ले रखा है, एक भी दस रन के भी पार का स्कोर नहीं है, इस वजह से मुझे डाउट है इनको लेने में, और मैं इसलिए कीपिंग सेक्शन में शायद ना लूँ इनको, अगर कोई और ऑप्शन मिल जाता है तो, नहीं तो ज़बरन लेना ही पड़ जाएगा। अभिषेक तंवर देखो पंद्रह रन, नौ रन, तीन रन, बैटिंग में उतना ज़्यादा स्कोर नहीं, लेकिन बॉलिंग में एक बार चौबीस रन भी है बैटिंग में। बॉलिंग में तीन wicket, दो wicket, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, तीस परसेंट सिलेक्शन तो कहीं से ये डिमांड नहीं करते मेरे हिसाब से, हम इनको पक्का ही ले रहे हैं अपनी टीम में। बाकी के प्लेयर्स हैं C S Ajit Ram L A O left arm orthodox जो विकेट लेके बैठे हैं, और राइट आर्म मीडियम पेसर हैं के विघ्नेश जिन्होंने परफॉर्मेंस दी है। बाकी ये कुछ लोगों के रिकॉर्ड्स उतने नहीं मिले हैं, तो देखते हैं कैसे परफॉर्म करते हैं ये लोग। बाकी एल एक एल सेल्वा कुमारन एल ए ओ जहाँ लिखा है ना, इस पर ध्यान जरूर देना, ये पूरे टूर्नामेंट में आपको हेल्प करेगा। सामने से वॉशिंगटन सुंदर है नहीं, तो बाकी की टीम में अक्षय श्रीनिवासन सबसे कंसिस्टेंट प्लेयर हैं, फिफ्टी, सिक्सटी थ्री, बाईस, सोलह, इकतीस, पचपन, बयालीस। मतलब अगर आप मुझसे पूछो शाहरुख खान और इनमें, तो श्रीनिवासन काफ़ी अच्छा दिख रहे हैं शाहरुख खान के कंपैरिजन में आखिरी दस मैच में। उसके बाद ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस है। बाकी के गोपीनाथ का परफॉर्मेंस जो मैं कह रहा था ना, सबसे कंसिस्टेंट दो बैट्समैन, एक है अक्षय श्रीनिवासन, एक के गोपीनाथ, 53, 5, 82, 55, 37, काफ़ी कंसिस्टेंट है ये। अब इनको हम नहीं छोड़ सकते और क्रेडिट बहुत ज़्यादा है, तो हमें एडजस्ट कैसे करना पड़ेगा। कीपिंग में आप यू सुशील लोगे, जो उतने सुशील नहीं है परफॉर्मेंस वाइज, फिर भी थोड़ा बहुत आपको क्रेडिट बचा के दे सकते हैं अगर ये खेलते हैं तो। और कीपिंग करते हैं, हमें बेसिकली ये कीपर लेना है जो हमें कीपिंग के पॉइंट्स दे सके। डी फरेरो ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस है, कैप्टन, यंग कैप्टन बनाया गया, पता नहीं क्यों, कोई वजह होगी, लेकिन बनाया गया, ट्राई किया गया। हालांकि बैटिंग बहुत नीचे करते हैं। एस अभिषेक 50 और मुरुगन अश्विन थोड़े थोड़े से विकेट हैं। पेरीस्वामी, इनका बताना ज़रूर एक्शन किसकी तरह लगता है। प्रणेश, जैसे मैंने कहा आखिरी 10 मैच, ये एक यंग फास्ट बॉलर हैं और 3 विकेट 2 विकेट काफ़ी इंप्रेस किया है लोगों को। और फिर गणेश मूर्ति जो है LAO, तो LAO पे ध्यान देना। एक और नाम बोलना चाहूँगा, आर कार्तिकेय, मुझे लगता है आर कार्तिकेय को शायद प्रेफर भी किया जाए, लेकिन ये डिसेंट रहे हैं, ये भी हैं LAO। तो भाई देखो मेरा क्या सिनेरियो है, मेरे मेरे पास अभी फंसा, अब आप देखोगे एक नाम जो मैंने आपको दिखाया था वो मुझे नहीं दिख रहा बैटिंग सेक्शन में, वो मैं कहीं भी एडजस्ट करूंगा, शायद मैं इन दोनों में से किसी एक की जगह उसको ले लूँ। किसकी बात कर रहा हूँ, तो मैं बात कर रहा हूँ के गोपीनाथ की, ठीक है, ये समझ के रखना, अगर इनको मैं लाऊंगा अपनी टीम में कैसे भी। उसके अलावा बाकी 9 प्लेयर कॉन्स्टेंट रहने वाले हैं, ये तीनों रहेंगे। वाइस कैप्टन आप शाहरुख खान कर सकते हो, अभिषेक तंवर, लेकिन एक चीज़ जरूर बोलूंगा, अक्षय श्रीनिवासन या फिर गोपीनाथ में से जरूर जीएल में ट्राई करना, इन दोनों का फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है। बॉलिंग मेरी मुझे नहीं लगता मैं कुछ चेंज करने वाला हूँ, यही 4 प्लेयर मुझे दिखेंगे। हद से हद बी प्रणेश को मैं ट्राई करूंगा अगर ज़रूरत पड़ी। और जनता की सिलेक्शन ये है, जनता ने क्या किया है, जनता ने शुभम मेहता एक प्लेयर है उनको ले रखा है, मैं यहाँ एस तंवर को लेके गया हूँ, आर केविन को ले रखा है, मैंने आपको बता दिया क्यों। और जनता ने 8-8 क्रेडिट के 2 प्लेयर ले रखे हैं जिनके ज़्यादा रिकॉर्ड्स नहीं है, तो अगर आपको पता है ये कैसे प्लेयर्स हैं तो बताना, लेकिन मैं जा रहा हूँ जिनका मेरे पास कांस्टेंट और कंसिस्टेंट रिकॉर्ड है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। लेट हो गया थोड़ा, बहुत कंफ्यूजन था चंद्रन को लेके, जिस वजह से टाइम लगा। आपको पता है तो कमेंट में ज़रूर बताना। All the best.